आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न दिया है, दो बल्ब समांतर क्रम में जुड़े हैं तथा 6 वोल्ट की बैटरी से 48 वाट शक्ति खर्च करते हैं। प्रत्येक बल्ब का प्रतिरोध होगा और हमें यहाँ पे चार विकल्प दिया गया है। तो आइए हम लोग इस प्रश्न को यहाँ पे हल करते हैं और इसके मान को ज्ञात करते हैं। तो हम लोग सबसे पहले इसको चित्र से समझते हैं। हमारे पास एक छह वोल्ट की बैटरी जिसको हमने दो बल्बों को समानांतर क्रम में जोड़ के लगा दिया है। जब भी हम लोग इस तरह से किसी भी इलेक्ट्रिकल परिपथ में, ठीक है, विद्युत परिपथ में तत्वों को, जैसे कि बल्ब हो गया, प्रतिरोध हो गया, संधारित्र हो गया, इन सभी को अगर हम लोग इस तरह से समानांतर में जोड़ देते हैं और उसको एक बैटरी से जोड़ देते हैं तो जो विभवांतर यहाँ पे होगा, मान लेते हैं कि V1 विभवांतर है, ठीक है, यानी कि छह वोल्ट विभवांतर है यहाँ पे, वही विभवांतर जो है बल्ब B1 के पास भी होगा, यहाँ पे भी V विभवांतर होगा, यानी कि समानांतर क्रम में जोड़ने पर प्रत्येक ब्रांच में हमारे पास जो वोल्टता आती है वो समान होती है। तो अब हम लोग इसके माध्यम से ज्ञात कर सकते हैं कि एक बल्ब की शक्ति कितनी होगी। तो एक बल्ब की शक्ति को हम लोग यहाँ पे P से दर्शा देते हैं। तो हमारे पास दिया गया है जो दोनों मिलकर खर्च करते हैं, ठीक है, यानी कि 48 वॉट, और कितने बल्ब लगे हैं, दो, अर्थात हमारे पास एक बल्ब की शक्ति आ जाएगी यहाँ पे 24 वॉट. और हम लोग को यहाँ पे ज्ञात करना है कि प्रत्येक बल्ब का प्रतिरोध कितना होगा। तो जब हम लोग को शक्ति दिया रहता है तो हम लोग प्रतिरोध का मान जानते हैं, शक्ति P बराबर होता है विभवांतर V का वर्ग बटे प्रतिरोध R। अब हमें प्रतिरोध R का मान ज्ञात करना है तो इसको इधर पक्षांतर कर देंगे और शक्ति को इधर पक्षांतर कर देंगे। तो हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा प्रतिरोध R बराबर विभवांतर V का वर्ग बटे शक्ति P, और विभवांतर का मान हमें दे दिया गया कि छह वोल्ट है, तो ये हो जाएगा छह गुणित छह बटे शक्ति हो जाएगा चौबीस। हम लोगों ने यहाँ पे चौबीस क्यों लिया, क्योंकि हम लोग यहाँ पे एक बल्ब का निकाल रहे हैं, हमें प्रत्येक बल्ब का बोला गया है ना, तो हमने यहाँ पे एक बल्ब की शक्ति निकाली थी चौबीस वाट, दोनों को मिला के अड़तालीस वाट आ रहा था, यानी कि इन लोग की शक्ति बराबर है। तो हम लोग इस तरह से प्रत्येक का प्रतिरोध देख रहे हैं, तो एक का प्रतिरोध निकालेंगे तो दूसरे बल्ब का प्रतिरोध पता चल जाएगा। यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास, इसको हल करेंगे तो छह से ये एक बार में और छह से चार बार में और दो से दो बार में, दो से तीन बार में, अर्थात तीन बटे दो यानी कि एक दशमलव पाँच ओम, यानी कि प्रत्येक बल्ब का जो प्रतिरोध होगा आर बराबर हो जाएगा एक दशमलव पाँच ओम। अब इसके अनुसार देखते हैं कि हमारा कौन सा विकल्प जो है वह सही होगा। तो हम लोग यहाँ पे विकल्प में आते हैं, पहला शून्य दशमलव छः सात ओम, तो ये तो गलत है, बी तीन ओम ये भी गलत है, सी चार ओम ये भी गलत होगा, डी एक दशमलव पाँच ओम ये बिल्कुल सही है, अर्थात इस प्रश्न के लिए डी विकल्प जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।